Hello friends, welcome to SBSV Academy. तो फ्रेंड्स, हम लोग आज स्टार्ट करने वाले हैं consumer Electronics का chapter number three, digital audio fundamentals. तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि साउंड की ऑप्टिकल रिकॉर्डिंग क्या होती है। देखिए, ऑप्टिकल साउंड रिकॉर्डिंग का अर्थ है किसी ऑप्टिकल सिस्टम का प्रयोग करके फोटोग्राफिक्स फिल्म या कॉम्पैक्ट डिस्क पर साउंड को रिकॉर्ड करना। साउंड की ऑप्टिकल रिकॉर्डिंग बेसिकली दो प्रकार की होती है, compact disc optical recording and photographic film पर ऑप्टिकल रिकॉर्डिंग। ठीक है, तो अगला हमारा टॉपिक है डिजिटल ऑडियो, यानी ऑडियो को डेटा या सिग्नल के रूप में व्यक्त करना। तो डिजिटल ऑडियो का तात्पर्य साउंड से है जो डिजिटल फॉर्म में रिकॉर्ड या कन्वर्ट किया गया हो, यानी जो हमारा एक ऐसा साउंड जो हमारा डिजिटल फॉर्मेट में रिकॉर्ड किया गया, यानी वन जीरो के फॉर्म में। तो एक डिजिटल ऑडियो सिस्टम में एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल को एडीसी की सहायता से डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट किया जाता है। अब हमारा ये जो एडीसी आ गया, एडीसी क्या चीज़ है? तो एडीसी कुछ नहीं है, एडीसी बेसिकली हमारा ये एडीसी बेसिकली हमारा एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर को बोलते हैं। ठीक है, तो इसके लिए प्राय पीसीएम यानी पल्स कोड मॉड्यूलेशन का यूज किया जाता है। तत्पश्चात डिजिटल सिग्नल को कंप्यूटर्स की या ऑडियो प्लेबैक मशीन तथा अन्य डिजिटल टूल्स की सहायता से रिकॉर्ड, एडिट, मॉडिफाई या कॉपी किया जा सकता है। यानी जो हमारा अगर साउंड है अगर डिजिटल फॉर्मेट में आ चुका है तो उसको फिर हम जो अन्य हमारे डिजिटल टूल्स होते हैं उसकी सहायता से एडिट, मॉडिफाई या कॉपी कर सकते हैं। यानी जैसे आपने डीजे साउंड वगैरह में देखा होगा, एक मिक्सर मशीन होती है, तो सबसे पहले साउंड को उस मिक्सर में, मिक्सर से होके गुजारा जाता है, फिर उसको एम्पलीफायर को दिया जाता है बल्कि तो मिक्सर क्या करता है, उसी आवाज़ के इको लेवल को, बेस, ट्रिबल, ये सब चीज़ें मिक्सर से ही आप कंट्रोल कर सकते हैं पहले से ही। फिर उसको एम्पलीफायर में देके आप एम्पलीफाई कर लेते हैं। तो इस साउंड को सुनने के हेतु इससे एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए डीएसी का यूज किया जाता है। डीएसी क्या हो गया, डीएसी उसका उल्टा हो गया, डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर। इसके बाद ऑडियो पावर एम्पलीफायर्स तथा लाउड स्पीकर का यूज करके ध्वनि को रिप्रोड्यूस कर लिया जाता है, जैसे कि हमने पहले बताया है। तो उसके बाद हमारा जो टॉपिक आता है कॉम्पैक्ट डिस्क। कॉम्पैक्ट डिस्क मतलब सीडी। सीडी आपने देखी होगी, यह एक मॉडल्ड प्लास्टिक डिस्क होती है जिसमें डिजिटल डाटा स्टोर किया जा सकता है। लेजर बीम से स्कैन करके इसके साउंड का रिप्रोडक्शन किया जाता है। इसमें क्या होता है, इस सीडी को एक आरपीएम पे घुमाया जाता है, इस सीडी को एक फिक्स आरपीएम पे घुमाया जाता है, फिर उसको स्कैन किया जाता है, फिर वहीं से हमारा जो साउंड का रिप्रोडक्शन होता है। अब देखिए एक होती है, एक स्टैंडर्ड सीडी की बात करें तो 120 ट्वेंटी एम एम डायमीटर व 1.25 1.2 mm मोटाई की होती है। इसमें एक पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक सबस्ट्रैक्ट, ये एक प्लास्टिक ही है, इसके नाम से कोई डरने की ज़रूरत नहीं, पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक सबस्ट्रैक्ट, एक रिफ्लेक्टिव धातु परत तथा एक क्लियर सुरक्षात्मक एक्रिलाइक प्लास्टिक कोटिंग होती है। रिफ्लेक्टिव धातु परत से डाटा को पिट्स पिट्स जो होते हैं हमारे zero point five eight micrometre के गड्ढे व फ्लैट रीजन के रूप में स्टोर तथा रीड किया जाता है। ये हमारी देख सकते हैं आप एक सीडी है। अब सीडी में अगर हम बात करें मास्टर डिस्क की, तो मास्टर डिस्क क्या होती है? मास्टर डिस्क वह मूल डिस्क होती है जिस पर साउंड को सबसे पहले रिकॉर्ड किया जाता है। यह master disc optically grounded glass disc की बनी होती है। ये पॉइंट नोट करने वाला है। इस ग्लास को पॉलिश किया जाता है तथा साफ किया जाता है। इस पर एक प्रकाश रोधी पदार्थ यानी फोटो रेजिस्ट कंपाउंड की कोटिंग की जाती है। यह coating one zero point one two micrometre चौड़ी होती है तथा यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन यानी समान रूप से वितरित होती है। इसको resist master master disc R M D या मास्टर डिस्क कहा जाता है। तो अगला अब हम देखते हैं जो टॉपिक हमारा सीडी का निर्माण यानी फॉर्मेशन ऑफ सीडी। सीडी हमारी बनती कैसी है द्वारा, तो उपभोक्ता द्वारा यूज की जाने वाली सीडी का निर्माण कई स्टेप्स में होता है। Master disc, father disc, mother disc, son disc या स्टैम्पर। सन डिस्क को ही हम स्टैम्पर बोलते हैं। तथा अंततः फाइनल जो कॉम्पैक्ट डिस्क हमारी निकल के आती है। इन लेवल से होकर गुजरने के बाद जो हमारी डिस्क आती है उसी डिस्क को हम कॉम्पैक्ट डिस्क कहते हैं। तो अब आइए जानते हैं फादर डिस्क हमारी क्या होती है। देखिए जो फादर डिस्क होती है, मास्टर डिस्क बनाने के पश्चात इस मास्टर डिस्क के ऊपर निकिल प्लेटिंग की जाती है। क्या है कि निकिल प्लेटिंग की जाती है। प्लेटिंग के पश्चात इस निकिल को मास्टर डिस्क से पील ऑफ करके अर्थात निकिल कोटिंग का छिलका उतार कर या खुरच कर फादर डिस्क बनाई जाती है। यह father disc glass master disc की निगेटिव होती है। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं मदर डिस्क की। तो पहले तो हमने फादर डिस्क पढ़ लिया कैसे होता है, उसके बाद हम जानेंगे मदर डिस्क की। तो मदर डिस्क जो है फादर डिस्क को फिर से प्लेट किया जाता है, फादर डिस्क को फिर से प्लेट किया जाता है तथा इस प्लेटिंग को फिर से हटाने यानी रिमूव करने पर मास्टर डिस्क के समान डिस्क प्राप्त होती है, जिनको मदर डिस्क कहा जाता है। एक मास्टर डिस्क से लगभग 10 मदर डिस्क प्राप्त की जाती हैं, क्योंकि मास्टर डिस्क इन्वर्टेड होती है। मास्टर डिस्क जो हमारी है इन्वर्टेड होती है, अतः इनसे फाइनल डिस्क प्राप्त नहीं की जा सकती, इससे हमारी फाइनल डिस्क प्राप्त नहीं की जा सकती है।
अब देखिए सन डिस्क या स्टैम्पर क्या होता है, तो मदर डिस्क तो हमने बना लिया, मदर डिस्क को भी प्लेट किया जाता है। ध्यान देखिए प्रोसेस की तीसरी प्लेटिंग है, मतलब पहले हमने फादर डिस्क की, फिर मदर डिस्क, फिर सन डिस्क। तथा प्लेटिंग को हटाने पर, यानी मदर डिस्क को भी प्लेट किया जाता है तथा इस प्लेटिंग को हटाने पर सन डिस्क या स्टैम्पर प्राप्त होते हैं, ठीक है, जो कि फादर डिस्क के समान होते हैं। सन डिस्क को निगेटिव निकल प्लेटेड स्टैम्पर भी कहा जाता है, ठीक है। अब इसके बाद आता है कंज्यूमर डिस्क या फाइनल कॉम्पैक्ट डिस्क। अब सन डिस्क को प्रेस करके कंज्यूमर डिस्क प्राप्त की जाती है। कंज्यूमर डिस्क को पॉलीकार्बोनेट की बनी होती है। सन डिस्क को ही प्रेस करने के बाद जो हमारी कंज्यूमर डिस्क प्राप्त होती है, ठीक है, इजी है। अब इसके बाद जो हमारा मेन टॉपिक आता है उस पर हम पढ़ेंगे कि जो टाइम संकीर्णन एवं विस्तार, टाइम कंप्रेशन एंड एक्सपेंशन क्या होता है। अब देखिए जो टाइम कंप्रेशन तथा एक्सपेंशन यानी अर्थात समय संकीर्ण तथा विस्तार, यानी जब हम टाइम को कम कर सके तथा ज़्यादा कर सके वीडियो में, अगर कोई भी फाइल हमारी है, वह प्रोसेस होता है जिसमें दी गई, देखिए टाइम कंप्रेशन तथा एक्सपेंशन यानी जो समय का संकीर्णन तथा विस्तार होता है, एक प्रोसेस होता है जिसमें दी गई लंबाई की साउंड फाइल को इलेक्ट्रॉनिक युक्तियों द्वारा स्पीड अप या स्लो डाउन किया जा सकता है। यानी उनकी स्पीड को हम कंट्रोल कर सकते हैं अपने हिसाब से, या तो अप कर सकते हैं या डाउन कर सकते हैं, कि वह क्रमशः कम समय या अधिक समय में प्लेबैक की जा सकें। तो आप उसके लिए एक फिगर देख सकते हैं। यहाँ पर हमारी रिंग मेमोरी लगी है जो कि हमारी रैम की तरह काम करेगी, और यहाँ से जो हमारी इनपुट क्लॉक है ये होगी राइट एड्रेस काउंटर है, और इधर भी हमारा राइट एड्रेस काउंटर है और आउटपुट क्लॉक है इधर से, और इधर से डाटा इन होगा यहाँ से, और यहाँ से डाटा आउट हो जाएगा, ठीक है। देखिए ये हमारी जो रिंग काउंटर मेमोरी है, एक प्रकार से जो रिंग काउंटर है ये डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का है। इस पर कभी भी जब वीडियो बनाएंगे तो और डीपली समझाएंगे। इसमें क्या होगा, जैसे हमारा जो डाटा जा रहा है एक सर्किल फॉर्मेट में, इसमें डाटा पहले स्टोर होगा, ठीक है। डाटा स्टोर होने के बाद उसका एक जो ग्रुप बनेगा, जैसे कहाँ पर से हमारा डाटा कंप्लीट हुआ, फिर वो इनपुट क्लॉक यहाँ से जाएगी, हमारी इनपुट क्लॉक जो हमारी जाएगी उस डाटा को रीड करने के लिए, फिर सेम प्रोसेस चलेगा, उसी तरह हमारा डाटा राइट किया जा सकेगा। तो अब डाटा कंप्रेशन के बारे में जानते हैं। तो डाटा कंप्रेशन क्या होता है? डाटा कंप्रेशन है हमारी एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा हम ओरिजिनल डाटा को कंप्रेस करके उसके साइज को कम कर सकते हैं, या हमें स्टोरेज डिवाइस और टाइम को बचाने में मदद करता है। डाटा कंप्रेशन को कंपैक्शन भी कहा जाता है। डाटा के साइज को कम करने के प्रोसेस को डाटा कंप्रेशन कहा जाता है। किसी भी ओरिजिनल डाटा को कंप्रेशन एल्गोरिथम का उपयोग करके उसके साइज को कम किया जा सकता है। देखिए डिजिटल वीडियो की कोडिंग क्या होती है, यानी जब हम सिग्नल को सिग्नल का जो कंप्रेशन होता है वो हमारा कोडिंग कहलाता है, तथा जो डीकम्प्रेशन होता है वो डिकोडिंग कहलाता है। अब कोडिंग तथा डिकोडिंग की जो संयुक्त प्रक्रिया होती है, यानी उसका कंबाइंड जो प्रोसेस होता है वो हमारी कोडेक कहलाती है, यानी उसी को हम कोडिंग कहते हैं, ठीक है।
अगला जो टॉपिक है कंप्रेशन रेशियो। अब कंप्रेशन रेशियो की बात करें तो इसका एक फार्मूला होता है, मान लो कंप्रेशन रेशियो का, यह मूल इमेज के साइज़ तथा कंप्रेस्ड इमेज के साइज़ के अनुपात को प्रदर्शित करता है। ठीक है, अब कम अब कंप्रेशन रेशियो क्या होता है? Compression ratio is equal to number of bits in the original image upon number of bits in the compressed image. यानी जो हमारी ओरिजिनल इमेज है, जैसे भी किसी इमेज की अगर हम बात करें तो उसमें कितने बिट्स हमारी अवेलेबल हैं उसको, और number of bits in the compressed image, जो फाइनली हमारी कंप्रेस्ड इमेज निकली है उसमें हमारी कितनी बिट्स हैं, अगर हम उसको डिवाइड कर देते हैं तो जो हमारा आता है वही हमारा कंप्रेशन रेशियो होता है। ठीक है, हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ कंप्रेशन की। तो कंप्रेशन में किस तरह के होते हैं? दो टाइप के होते हैं हमारे, एक होते हैं लॉसलेस कंप्रेशन, ठीक है, और एक होते हैं लॉजी कंप्रेशन। तो सबसे पहले लॉसलेस कंप्रेशन की अगर हम बात करें तो इस प्रकार के कंप्रेशन तकनीक में कंप्रेस्ड डाटा को डीकम्प्रेस या पुनरुत्पादित करने पर किसी सूचना या डिटेल का लॉस नहीं होता। अगर हम एग्जांपल की बात करें तो कुछ रिपीटेड सीन्स जैसे कि बैकग्राउंड इमेज, साइलेंस, पाउसेस आदि को सप्रेस कर देने से डाटा का लॉस नहीं होता। ठीक है, अगर हम लॉजी कंप्रेशन की बात करते हैं तो इस प्रकार के कंप्रेशन से कुछ डिटेल लॉस हो सकती हैं। मूवी वीडियो में इंटरलैक्ड स्कैनिंग का प्रयोग एक प्रकार का लॉजी कंप्रेशन ही है, किंतु इसमें डाटा का लॉस इतना कम होता है कि जिससे व्यूअर को इसका पता ही नहीं चल पाता। ठीक है, ये हमारा लॉजी कंप्रेशन होता है। अब देखिए डाटा कंप्रेशन में आता है हमारा M P E G one. M P E G जो वन है, मूविंग पिक्चर्स एक्सपर्ट ग्रुप ने 1988 में ऑडियो तथा वीडियो के डिजिटल कंप्रेशन हेतु मानक करने का कार्य आरंभ हुआ। सर्वप्रथम इस ग्रुप ने एम पी ई जी वन नामक कंप्रेशन प्रोड्यू प्रोड्यूर डिजाइन किए। कंप्रेशन प्रोड्यूर डिजाइन किए। यह केवल प्रोग्रेसिव स्कैनिंग को सपोर्ट करते थे तथा इंटरलेक्ड स्कैनिंग को सपोर्ट नहीं करते थे। एम पी जी वन की सहायता से वीडियो को हंड्रेड रेशियो वन की कंप्रेशन अनुपात में कंप्रेस किया जा सकता था, यानी एक सौ पचास एम बी पर सेकेंड से डेढ़ एम बी तक। यानी आप समझ सकते हैं डाटा कितना कंप्रेस किया जा सकता था अब एक सौ पचास एम बी पर सेकेंड से डेढ़ एम बी पर सेकेंड तक। ठीक है, तो इतना अधिक कंप्रेशन होने से इंफॉर्मेशन में काफ़ी लॉस हो जाता था तथा आउटपुट की क्वालिटी भी ख़राब हो जाती थी। क्योंकि देखिए जब हम एक सौ पचास एम बी अगर डाटा है पर सेकेंड से जा रहा है और उसको डेढ़ एम बी पर सेकेंड बहुत ज़्यादा कम कर रहे हैं, हंड्रेड रेशियो वन में रख रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि आउटपुट की क्वालिटी क्या हो सकती है। अब देखिए M P G one standard छः लेयर की सहायता से टेलीविज़न सिग्नल्स को कंप्रेस करता है। Sequence layer using random access content, अब एक सीक्वेंस लेयर होती है जो यूजिंग रैंडम एक्सेस कंटेंट, यानी अपने आप से ही कोई अचानक जैसे कंटेंट उठा लिया वो हमारी सीक्वेंस लेयर में आ जाता है। जैसे group of pictures G O P layer using random access video content, a picture layer using primary coding unit. ठीक है, अब देखिए स्लाइस लेयर क्या होती है। अब देखिए slice layer using resynchronization using resynchronization unit within picture, micro block और M B layer using motion compression unit using motion compression unit within slice, block layer matrix of eight cross eight pixels का यूज करके, और layer has a header of synchronization. देखिए सिंक्रोनाइजेशन की हमको ज़रूरत क्यों पड़ी, जैसे मान लो कोई वीडियो अगर हम देख रहे हैं तो उसमें क्या होगा, जैसे मान लो वीडियो पहले चल जाए और उसकी आवाज़ बाद में है जो भी है, तो उसका मतलब सही से सिंक्रोनाइजेशन नहीं हुआ है। इसमें पिक्चर को फिक्स्ड साइज माइक्रो ब्लॉक्स में विभाजित किया जाता है। ठीक है, माइक्रो ब्लॉक्स का क्रम स्लाइस कहलाता है। ये जो हमारे माइक्रो ब्लॉक्स होते हैं उन्हीं का क्रम हमारा स्लाइस कहलाता है। अब देखिए एम पी जी वन एक कमज़ोर स्टैंडर्ड साबित हुआ, जिसमें लगभग सभी टीवी सिस्टम्स में यूज किए जाने वाली इंटर इंटरलेक्स्ड सपोर्ट नहीं किया गया है। ठीक है, या higher resolution H D T V हेतु भी उपयुक्त नहीं था। ऑडियो कंप्रेशन स्टीरियो तक ही सीमित थी तथा सराउंडेड साउंड को सपोर्ट नहीं करता था। सराउंडेड साउंड में क्या होता है, डॉल्बी सिस्टम होता है, जैसे कि आप कोई चीज़ हमारी राइट से आ रही है तो राइट से ही हमको सुनाई दे, लेफ्ट से आ रही है तो लेफ्ट से ही सुनाई दे। तो अब एम पी जी टू क्या होती है, M P G two compression standard द्वारा एम पी जी वन की कमियों को दूर करने का प्रयास किया, बाकी और इसमें कुछ नहीं है। एम पी जी टू ने उसी में जो हमारी कमियां थी उसी को दूर किया। अब अगला फाइल फॉर्मेट में आते हैं जो हमारी टैग इमेज फाइल फॉर्मेट यानी टी आई एफ एफ. देखिए टी आई एफ एफ एक कॉमन प्रारूप है जिसके द्वारा रोस्टर ग्राफिक्स इमेज और स्कैनर इमेज को एप्लीकेशन प्रोग्राम के बीच आदान प्रदान किया जाता है। एक टी आई एफ फाइल की पहचान टी आई डबल एफ या टी आई एफ एक्सटेंशन होता है। टी आई एफ फॉर्मेट जो है उन्नीस सौ छियासी में एल्डस कॉरपोरेशन की अध्यक्षता वाली एक उद्योग समिति द्वारा विकसित किया गया था, जो कि एक एडोब सॉफ्टवेयर का हिस्सा है। ए वी आई यानी ऑडियो वीडियो इंटरलेव्ड। अब ए वी आई की full form audio video interleaved होती है। ए वी आई एक वीडियो ऑडियो फाइल फॉर्मेट है जिसको ऑडियो वीडियो को डिजिटली स्टोर करके प्ले करने के लिए यूज किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट्स विंडोज़ ट्रांसपेरेंसी प्लेटफॉर्म पर A V I format built in होते हैं। इनका file extension dot A V I होता है, यानी फाइल के आगे डॉट ए वी आई लिखा होगा। इसके अतिरिक्त विंडोज़ ओ एस और कई बड़े प्लेटफॉर्म ए वी आई प्रारूप को सपोर्ट करते हैं। D Y D I V X और एक्स वी आई डी जैसे अनेकों कोडेक्स द्वारा किसी इमेज फाइल को कंप्रेस करके ए वी आई कंटेनर में रखा जा सकता है। ठीक है दोस्तों, तो ठीक है दोस्तों, तो ये हमने चैप्टर थ्री कंप्लीट कर लिया है। तो चल रही होगी।